नमस्कार दोस्तों, मैं रक्षित आपका इस वीडियो में स्वागत करता हूं। दोस्तों ये जो मेरा वीडियो ये educational वीडियो है। इससे पहले मैंने एक वीडियो बनाया था commutation के बारे में। commutation क्या होता है, कितना परसेंट commutation आपको लेना चाहिए, कितना लमसम अमाउंट आपका बनता है commutation का, ये पूरी कैलकुलेशन मैंने वीडियो में बता रखा है। commutation के फॉर्म कैसे भरे जाते हैं ये भी मैंने वीडियो में बता रखा है। आई बटन पे क्लिक करके आप वीडियो देख सकते हो। जो आज का वीडियो है ये मेरा commutation रिस्टोर के बारे में। जब commutation रिस्टोर हो जाता है आपका, तब कितनी pension बननी चाहिए, तो मैं आपको पूरी कैलकुलेशन करके बताऊंगा लैपटॉप पे। जब आपका commutation period खत्म हो गया है तब कितनी pension बनती है, और ये भी बताऊंगा कि commutation period कब से स्टार्ट होता है और कब तक चलता है। तो चलिए लैपटॉप की तरफ मैं आपको बता दूं।
मैं आपको बताने वाला हूं कि commutation period कब से कब तक का होता है और जब commutation बंद कर दिया जाता है तब pension कितनी होती है। तो सबसे पहले मैं आपको एक इमेज दिखाता हूँ। ये एक पेंशनर है जिनका नाम है BS Kathait. अब जो सबसे पहले मैं आपको बता रहा हूँ, जो commutation period है कब से स्टार्ट होता है। अगर किसी व्यक्ति ने commutation लिया है, अगर वो कम्यूट कराना चाहता है pension से, तो वो पीरियड कब से स्टार्ट होता है। तो ये है डेट ऑफ रिटायरमेंट। ये जो रिटायर हुए थे ये हुए थे 31/3/2006 को, जैसा कि आप देख रहे हो 31/3/2006 में रिटायर हुए थे। इनका जो date of commutation period start होगा वो डेट ऑफ रिटायरमेंट के अगले दिन से स्टार्ट हो जाएगा। यानी अगर किसी का रिटायरमेंट 31/3/2006 का है तो जो commutation period स्टार्ट होगा 15 साल के लिए, commutation period जो होता है वो 15 साल के लिए होता है। 15 साल बाद commutation बंद हो जाता है कटना। मैंने पिछले वीडियो में भी बता रखा है, आई बटन पर क्लिक करके आप वो देख सकते हो। तो जो डेट ऑफ रिटायरमेंट है इस व्यक्ति की ये है 31/3/2006। तो जो commutation period स्टार्ट होगा वो होगा 1/4/2006 से। आप ये नीचे देख रहे हैं डेट ऑफ commutation, ये स्टार्ट होगा 1/4/2006 से। और डेट ऑफ रिस्टोरेशन यानी commutation कब खत्म होगा उसका, ठीक उसी महीने 2021 में, यानी 15 साल बाद। 1/4/2006 से आप लगाएंगे 15 साल बाद, तो ये जो पीरियड है ये खत्म होगा 1/4/2021 से। यानी जो उसको अगली pension मिलेगी, अप्रैल वाली नहीं, मई की जो pension मिलेगी वो उसको commutation फ्री मिलेगी, उसमें commutation नहीं कटेगा। तो इस तरीके से commutation period होता है। और भी मैं आपको दिखा देता हूं, फिर मैं आपको उसकी कैलकुलेशन बताऊंगा। अब देखिए, एक है ये AK Shah, इनका नाम है। ये रिटायर हुए थे 30/4/2006, यानी अप्रैल में ये रिटायर हो गए थे। तो यानी इनका commutation जो स्टार्ट होगा वो इस डेट के अगले दिन यानी 1/5/2006 से इनका commutation स्टार्ट होगा 15 साल के लिए और ख़त्म होगा उसी महीने 1/5/2021 को।
1/5/2021 में इनका 15 साल कंप्लीट हो जाएंगे, यानी मई जून में जो pension मिलेगी, मई की जो जून में pension मिलेगी वो इन्हें commutation फ्री मिलेगी, उसमें commutation नहीं कटेगा। तो इस तरीके से हम देखते हैं इनका commutation रिस्टोर का पीरियड। अब बात आती है जब 15 साल कंप्लीट हो जाते हैं उसके बाद pension कैसे बनती है, ये भी मैं आपको बता देता हूं। सबसे पहले हम इन्हीं का देखते हैं। इनका नाम है बलवंत सिंह कठैत, मैं हाईलाइट कर रहा हूं, बलवंत सिंह कठैत। इनका commutation कट रहा था मार्च के महीने में, यानी ये इनकी बेसिक pension है 22,450। मैं अपना कैलकुलेटर भी निकाल लेता हूँ, ये मेरा कैलकुलेटर आ गया। मैंने जितनी भी कैलकुलेशन करी है वो सब मैंने आपको मैनुअली कैलकुलेटर पर करके बताई है, जिससे आप अच्छी तरीके से सीख लें। इनकी जो बेसिक है ये है 22,450। अब मैं आपको पहले commutation जो इनका कट रहा है उस पर कितनी pension बनती है पहले वो कैलकुलेट कर देता हूँ, फिर मैं आपको बताऊंगा जब हम इनका commutation नहीं काटेंगे तब कितनी pension बनेगी। तो इनकी बेसिक pension है 22,450, तो मैं कर लेता हूँ 22,450, ठीक है। इस पे मैं लगाऊंगा 17% DA, ये आ गया 3817। तो हम लेंगे 3817, 3817 प्लस जो बेसिक pension थी 22,450 प्लस 22,450, तो ये तो आ गया 26,267। अब इसमें से हम commutation माइनस करेंगे, जो commutation था इनका ये था 3408 माइनस 3408। अब इनका मेडिकल भी देख लेते हैं, कुछ इनका मेडिकल तो नहीं मिल रहा है। अगर 1000 मिल रहा होगा तो वो हम इसमें ऐड कर देंगे। नहीं, इनका मेडिकल नहीं मिल रहा है। तो इनकी जो टोटल pension बनेगी मैं आपको दिखा देता हूँ, ये बनी 22,859। आप यहाँ पे भी देख रहे हैं 22,859। तो जो commutation माइनस करके जो pension बनेगी वो बनेगी 22,859। तो इस तरीके से मैंने जो बताया आपको commutation, अगर commutation माइनस करके commutation ले रखा है, commutation माइनस करके कितनी pension बनती है। अब मैं बनाता हूँ pension बनाता हूँ commutation हटाकर। अगर हम इनका 15 साल बाद commutation हटा दें तब इनकी pension कितनी बनेगी। तो सबसे पहले हम वही लेके चलते हैं, बेसिक कितनी थी इनकी इनकी बेसिक आप देख पा रहे हैं 22,450, 22,450, ठीक है। अब इस पे 17% DA, वही आ गया 383817, 3817 प्लस 22,450। तो ये जो pension बनेगी, अगर इसमें मेडिकल है 1000 रुपये तो वो भी इसमें ऐड हो जाएगा, लेकिन इस आदमी का नहीं है 1000 रुपये, तो commutation इंक्लूड ना करके, commutation नहीं माइनस करके, यानी जो फुल pension मिलेगी वो मिलेगी 26,267, 26,267 फुल pension मिलेगी। ये मैं आपको इसमें भी दिखा देता हूँ। ये तो मैंने आपको दिखाई थी commutation माइनस करके, अब मैं आपको दिखाता हूँ फुल pension जो मिलेगी। ये रही, ये आप देख सकते हैं 26,267 जो मैंने बनाई थी, 26,267, ये आप देख रहे हैं। तो इस तरीके से हम कैलकुलेट करते हैं pension पूरी जब 15 साल हो जाते हैं और commutation कटना बंद हो जाता है। इस तरीके से हम पूरी pension कैलकुलेट कर लेते हैं। तो बहुत ही ईजी तरीका है, ईजी तरीके से आप चेक कर सकते हो कितनी बन रही है। अब एक है अजय कुमार शाह, एक और मैं आपको एग्जांपल दे देता हूँ। अजय कुमार शाह है इनका नाम, इनकी बेसिक है 38,460। मैं कैलकुलेटर निकाल लेता हूँ। 38,460 का 17% DA, ये आ गया 6539, 6539 प्लस 38,460, ये आ गया। अब इसमें 1000 रुपये और ऐड करेंगे मेडिकल का। अब इसमें से हम माइनस कर देंगे commutation, commutation था 5986, 5986, तो ये आ गया 40,013। तो आप देख सकते हैं 40,013 आ गया। अब इनकी फुल pension कितनी मिलेगी अगर हम commutation माइनस नहीं करते, commutation इनका पीरियड ओवर हो गया है, तब इनकी फुल pension कितनी मिलेगी, वही 38,460 पे 17% DA, ये आ गया 6539, 6539 प्लस 38,460 प्लस 1000 रुपये। तो इनकी जो pension बनेगी वो बनेगी अब 45,999। तो हम उसमें देख लेते हैं। अब आप देख सकते हैं इधर 45,999 pension अब बनेगी फुल pension. तो आप देख सकते हैं कि इस तरीके से हम कैलकुलेट करते हैं। commutation ओवर होने के बाद फुल pension जब मिलती है तो ऐसे हम कैलकुलेट करते हैं।
मैंने आपको commutation period आपको बता दिया। commutation period जो होता है वो कब से देखते हैं, यानी डेट ऑफ रिटायरमेंट, अगर डेट ऑफ रिटायरमेंट है, डेट ऑफ रिटायरमेंट से अगले दिन से, यानी 31/6/2006 है तो उसके अगले दिन से स्टार्ट हो जाएगा commutation period अगले 15 साल के लिए। यानी 31/3 है तो 1/4/2006 से स्टार्ट होगा और जो रिस्टोरेशन डेट होएगी यानी जब ख़त्म होगा तो वो उसी महीने 1/4/2021 को वो पीरियड ख़त्म हो जाएगा। एक और चीज़ मैं आपको बता दूं, अगर किसी का commutation period 1/4/2006 से स्टार्ट हुआ है, यानी डेट ऑफ रिटायरमेंट के अगले दिन, और उसका ख़त्म हो रहा है 1/4/2021 में, तो अगर कोई बैंक वाला कोई pension वाला उनका commutation period बंद नहीं करता है, यानी जो महीना 4 में ख़त्म होना था वो कहीं अक्टूबर दिसंबर या फिर आगे महीने में वो commutation काटता रहता है, तो फिर एरियर बना के देंगे वो, यानी 4 तारीख से, यानी 5वें महीने से, और जब तक उन्होंने चेंज नहीं किया है, जब तक उन्होंने commutation बंद नहीं किया है, तब तक का वो एरियर बना के देंगे। तो ये रूल में है कि अगर वो भूल जाते हैं करना या फिर नहीं करते हैं, कई लोगों का बैंक वाले या फिर जो pension बनाते हैं वो भूल जाते हैं commutation बंद करना, तो आपको रिमाइंड कराना होता है, एक एप्लीकेशन देनी होती है कि हमारा 4 तारीख को हमारा commutation बंद होना था, वो बंद नहीं हुआ है और अभी तक चलता आ रहा है, तो फिर वो आपको एरियर बना के देंगे जब से आपका बंद होना था commutation, एरियर पूरा बना के देंगे वो commutation का। तो आप लेटर लिखेंगे कि हमारा commutation बंद नहीं किया, जिनका बंद कर दिया है ठीक है, फुल pension मिलना स्टार्ट हो गई है, लेकिन जिनका नहीं बना है उनका एरियर वो कैलकुलेट करके देंगे जब से उनका बंद हुआ है और अब तक, जब तक commutation उन्होंने बंद नहीं किया है, तो ये पूरा एरियर आपको बना के देंगे। तो ये मैंने आपको बता दिया कि इस तरीके से हम commutation period देखते हैं और pension कैलकुलेट करते हैं। तो अगर आपको वीडियो अच्छा लगता है तो आप वीडियो को लाइक करें, चैनल को आप सब्सक्राइब कर सकते हैं, इससे रिलेटेड और वीडियो मैं लाता रहूँगा। आपको कुछ पूछना है तो डायरेक्ट आप मेरे को comment कर सकते हैं। Thank you very much.